हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कीर्ति और कीर्ति's किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे poha. Poha अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। तो आज की जो मेरी रेसिपी है वो बहुत ही इजी और सिंपल है। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। खिला खिला poha और बढ़िया poha बनाने के लिए मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए poha बनाना स्टार्ट करते हैं। Poha बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है लगभग 200 ग्राम poha और एक Cup मैंने लिए कच्ची मूंगफली के दाने। इसके बाद मैंने लिए हैं दो medium साइज़ के आलू, जिसको मैंने उबाल कर कट कर लिया है और थोड़ा सा ऑयल लेंगे। और एक Cup मैंने यहाँ पर लिया है मटर, जिसको मैंने उबाल कर रख लिया है। आधा छोटी चम्मच लेंगे हल्दी, दो हरी मिर्च लेंगे जिसको बारीक कट कर लेंगे। और मैंने यहाँ पर लिए दो medium साइज़ की प्याज, जिसको बारीक कट कर लेंगे। और स्वादानुसार नमक ले लेंगे, एक छोटी चम्मच राई लेंगे और थोड़ा सा लेंगे हरा ताज़ा धनिया, जिसको बारीक कट कर लेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम poha बनाने के लिए यूज़ करेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो सबसे पहले हम poha को धो लेंगे, यानी कि पानी में से निकाल लेंगे। हमें poha को ज़्यादा देर पानी में नहीं धोना है, बस थोड़ा सा धुलने के बाद पानी को तुरंत निकाल देना है। अगर हमारा poha ज़्यादा देर पानी में रहा तो ये ज़्यादा फूल जाएगा, तो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, तो घुलने का डर भी रहता है। तो इस तरीके से हम इसको धो लेंगे और बस इसका तुरंत पानी निकाल लेंगे। तो मैंने poha धोकर इसका पानी निकाल दिया है, तो इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। अब गैस पर medium फ्लेम पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालेंगे और ऑयल के गर्म होते ही उसमें मूंगफली के दाने डाल देंगे और उनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और हम मूंगफली को दो से तीन मिनट तक और मूंगफली को ब्राउन होने तक भून लेंगे और इसको बीच-बीच में चलाते रहेंगे, जिससे मूंगफली हमारी जले नहीं। आप चाहे तो इसमें रोस्टेड मूंगफली भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी मूंगफली भुन गई है, इनका कलर भी ब्राउन हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे और इनको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब हम इसी कढ़ाई में थोड़ा सा और ऑयल ऐड करेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। ऑयल के गर्म होते ही इसमें हम डाल देंगे राई और राई को थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद डाल देंगे अब हम प्याज और दो से तीन मिनट के लिए प्याज को हम भून लेंगे, यानी कि जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, और इसको बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे।
ये देखिए आप देख सकते हैं हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है, यानी कि अच्छे से भुन गई है। इसके बाद अब हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को भी प्याज के साथ पका लेंगे। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें मटर। मटर को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर इसको पका लेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आलू, जो मैंने उबाल कर कट करके रख लिए थे। अगर आप poha में आलू को यूज़ नहीं करना चाहते तो आप आलू को स्किप भी कर सकते हैं। आलू भी हम इसके साथ मिक्स कर लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और इसको भी अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसको पका लेंगे।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। और अब डाल देंगे इसमें मूंगफली के दाने जो हमने फ्राई करके रखे थे। गैस का फ्लेम हमें medium ही रखना है। Poha ज़्यादातर घरों में बनता है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी, बहुत ही सिंपल होती है। अगर आप मेरी वीडियो देखकर रेसिपी बनाएंगे तो ज़रूर आपके बहुत ही अच्छी रेसिपी बनेगी। और अब हम इसमें डालेंगे poha जो हमने थोड़ी देर के लिए रख दिया था पानी से निकाल कर, और इसको भी इन सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेंगे। और गैस को हम लो फ्लेम पर रखेंगे और धीरे-धीरे इसको मिक्स करते जाइए और इन सारी चीज़ों का फ्लेवर भी अच्छा आएगा। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आ रहा है। हमारा poha देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और अब हम कढ़ाई पर लिड से कवर करके इसको एक मिनट के लिए पकने देंगे। एक मिनट हो गया है, अब लिड को हम हटाएंगे और आप देख सकते हैं एक बार इसको मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे ताज़ा हरा धनिया पत्ता। अब Pohe में धनिया पत्ता भी अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए हमारा poha बनकर तैयार हो गया है और कितना बढ़िया poha बना है हमारा, खिला खिला एकदम बनकर तैयार हो गया है। तो अब इसको हम तो अब हम अपने Pohe को सर्व कर लेंगे। तो मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी इसको। तो अब हम इसको ganish कर लेंगे। मैंने यहाँ पर थोड़े मूंगफली के दाने छोड़ दिए थे और थोड़ा सा धनिया पत्ता छोड़ दिए थे, उससे हम ganish कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा poha एकदम रेडी हो गया है खाने के लिए और खिलाने के लिए भी। आप देख सकते हैं हमारा poha एकदम खिला खिला और बढ़िया लाजवाब बना है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी और मेरा poha आपको कैसा लगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो मेरी वीडियो को LIKE करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।